पेर दरद के कुछ घड़ेलू टिप्स बिना दूद के चै पीने से पेर दरद में अराम मिलता है पेर दरद में पानी में थोरा सा मिठा सोडा डाल कर पीने से फायदा होता है सुखा दरद और मुँ में चुसने से पेर दरद में तुरंत अराम मिलता है हरा धनिया का रस एक चमस सुद घी में मिलाकर लेने से पेर के दरद में सिद्र अराम मिलता है इस बोलोगा को दूद के साथ रात में सोते वक्त लेते रहने से पेर दरद में अराम मिलता है दो चम्म सोफ रात भर एक गिलास पानी में भीगो के बाद इसे सुबह खाली पेट छान कर पीने से पेड़ द्रवद में अराम मिलता है मैलाओं में थाराइट के लक्षन वजन बढ़ना यानी मटा पन होना अवाज का भाड़ी होना तोईचा का सुखना बालों का मोटा होना और बालों का जहरना कब्ज की सिकायत मासिक धर्म चक्र में असुंतला होना दिल की धरकन होने में धिमा होना रक्त कोलो श्ट्रोल का र बढ़ना कमजोड़ी और ठाकान महसूस करना ठंड को सहन करने की छमता कम होना कौमल या कठोर होना और उसमें दर्द होना तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर द देजेगा मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद कर दो हैं औरूर जाएगा कर दोटाओगा तक करो दोटाओगा तक का दोट।